गाइस फाइनली हमारा एरिन जाग चुका है और भाई साहब कितना ज़्यादा ये खतरनाक लग रहा है। आप लोग इसका साइज़ देखो यार, ये तो पूरी सिटी को अकेले बचा लेगा।
सो गाइस आज सुबह जैसे मैं सो के उठा, मैंने सोचा कि चलो न्यूज़ देख लेते हैं कि क्या न्यूज़ आ रही है। ये क्या दिखा रहे हैं न्यूज़ पे? भाई साहब ये टाइटन जैसा क्यों लग रहा है? ये कहाँ पे भाग के आ रहा है? यार ये तो हमारी सिटी की तरफ बढ़ रहा है, इसने तो ब्रांचोसौर को भी पार कर दिया। भाई कितना ज़्यादा बड़ा है ये, आप लोग देख सकते हो हमारी सिटी के अंदर ये घुसा जा रहा। अगर ये सिटी में आ गया तो ये खा जाएगा। ये क्या दिखा रहे हैं? एक और टाइटन आया क्या हमारे गेम में? ये वाला टाइटन मेरे हिसाब से सो रहा है भाई जुरासिक पार्क में। आप लोग देख सकते हो कि इसने मतलब डायनासोर को भी पीछे कर दिया है साइज में। आप लोग देख सकते हो ब्रांचोसौर बच्चा लग रहा। सो गाइस यहाँ पे मेरे को जल्दी से अपने घर पे जाना पड़ेगा क्योंकि यार मैं नानी के घर पे आया था। सो गाइस चलो देखते हैं कि क्या वहाँ पे हो रहा है सीन। काश वो टाइटन मेरे घर पे ना पहुंचा हो क्योंकि भाई वो घर मेरा बहुत ही ज्यादा कीमती है, मैंने बहुत पैसे दे के बनवाए थे। ये क्या भाई यार लग गए मेरे यार, इसने तो मेरे घर पे अटैक कर दिया है भाई। आप लोग देख सकते हो कितना ज्यादा ये बड़ा है, इसको मैं अकेले मार भी नहीं सकता हूँ। आप लोग देख सकते हो मेरे घर को ये तहस नहस कर देगा यार। मेरे बहुत कीमती सामान थे उसमें, अब मैं क्या करूं भाई? रुक जा यार, उसमें मेरा जिम भी है, मैं उसी में जिम करता हूँ। आपको पता होगा गाइस कि मैंने अभी जल्दी अपने नए घर में मैं शिफ्ट हुआ था, लेकिन भाई ये तोड़ के मानेगा यार, तुझे मम्मी की कसम है मेरा घर मत तोड़। सो गाइस देख सकते हो भाई ये नहीं मान रहा है, पता नहीं किस मूड में आया है, वाइफ से झगड़ा हुआ है क्या। सो गाइस देख सकते हो यहाँ पे मेरा पूरा घर इसने तोड़ दिया यार, दूर से ही देखने में कितना गंदा लग रहा मेरा घर। पास जाके चलो देखते हैं कि क्या हाल है मेरे घर का। सो गाइस देख सकते हो मैं अपने घर की तरफ जा रहा हूँ और यहाँ पे देख सकते हो यार मेरी पूरी दीवार विवाल तोड़ दिया, मेरे पूल का इसने क्या किया, इसको तो मैं खा जाऊंगा भाई। मेरे घर का मैं क्या बताऊं, मैंने इतने पैसे दे के बनवाए थे लेकिन इस टाइटन के बच्चे ने मेरा सारा पैसा वेस्ट कर दिया यार। देख सकते हो मेरे जिम का क्या हाल किया है भाई, मैंने इस टाइटन का क्या बिगाड़ा था भाई जो मेरे जिम का ऐसा हाल किया है यार। इससे बदला तो मेरे को लेना पड़ेगा भाई, इसको तो मैं छोड़ूंगा नहीं। आप लोग देख सकते हो यार दूर से इतना गंदा लग रहा। सो गाइस मुझे याद है कि एक टाइटन हमारे पार्क में भी सो रहा था, मुझे लगता है कि ये शायद इसका एनिमी है। आप लोग देख सकते हो भाई कितने मजे से ये सो रहा है। सो गाइस मेरे को इसको जगाना पड़ेगा तब ये जाके उस बड़े वाले टाइटन को रोक सकता है, क्योंकि भाई आप लोग देख सकते हो कितना ज्यादा ये भी बड़ा है। ये वाला अच्छा मेरे को लग रहा है क्योंकि भाई देख सकते हो जितने डायनासोर खड़े हैं उनको भी ये कुछ नहीं कर रहा, बस अपनी स्लीप में मतलब मस्त है। सो गाइस मेरे को इसको जगाना पड़ेगा तब ये जाके शायद उस वाले टाइटन के ऊपर अटैक करे, तब शायद हमारी सिटी बच जाए। लेकिन भाई मैं सोच रहा हूँ कि इसको जगाऊंगा कैसे, क्योंकि भाई आप लोग देख सकते हो बहुत ही गहरी नींद में ये सो रहा है और मैं आवाज दूंगा तब भी ये नहीं जान पाएगा क्योंकि बहुत बड़ा है ये। एक सेकंड, क्यों ना मैं उन बाबा से कॉन्टैक्ट करूं जिन्होंने मुझे बताया था कि मैं लावा मॉन्स्टर से कैसे बचा सकता हूं अपनी सिटी को। सो गाइस ये अच्छा आइडिया रहेगा क्योंकि भाई उनके पास सारे सोल्यूशन रहते हैं। उन्होंने मुझे बताया था कि मैं कैसे गोकू बन सकता हूँ, उन्होंने मुझे लावा मॉन्स्टर से भी बचाने के लिए सॉल्यूशन बताया था। हो सकता है बाबा इस बार भी मेरी हेल्प करें। सो गाइस चलो चलते हैं बाबा के पास और पता करते हैं कैसे हम लोग बचा सकते हैं अपनी सिटी को इस वाले मॉन्स्टर से। फाइनली मैं यहाँ पे बाबा के गाँव आ चुका हूँ जो कि बहुत दूर था, रात हो गई है आते आते। सो गाइस चलो ढूंढते हैं बाबा को कि कहाँ पे बाबा हैं। सो गाइस फाइनली यहाँ पे मेरे को बाबा दिख गए हैं, चलो इनसे पूछते हैं कि कैसे हम लोग बचा सकते हैं टाइटन से इस सिटी को। बाबा जी हमारी सिटी पे एक टाइटन ने अटैक कर दिया और उसको केवल एक टाइटन ही हरा सकता है जिसका नाम एरिन है। वो हमारी सिटी में जुरासिक पार्क के अंदर सो रहा है। आप मुझे बताइए कि मैं उसको कैसे जगा सकता हूँ।
बेटा एरिन कोई ऐसा वैसा टाइटन नहीं है जिसको तुम अपनी आवाज़ से जगा सकते हो। अगर तुमको उसको जगाना हो तो एयरपोर्ट की बिल्डिंग पे एक गन रखी है, उसको फायर करोगे तब वो जाग जाएगा।
ओके गाइस, तो फाइनली मुझे पता चल गया है कि मैं कैसे जगा सकता हूँ एरिन को। तो चलो जल्दी से चलते हैं एयरपोर्ट की बिल्डिंग पे, फिर हम लोग उस गन को निकाल के फायर करते हैं, तब हमारा एरिन जाग जाएगा।
सो
गाइस यहाँ पे मैं एयरपोर्ट पे आ गया हूँ। अब चलो जल्दी से बिल्डिंग पे चढ़ के उस गन को निकाल लेते हैं। सो गाइस मुझे नहीं लगा था कि यार इतना ईजी मिशन देंगे मुझे सिटी को बचाने के लिए। सो गाइस चलो जल्दी से चढ़ जाते हैं इस सीढ़ियों के ऊपर, क्योंकि भाई यहाँ पे मेरे को बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट हो रही है अपनी सिटी को फिर से बचाने की। तो भाई चलो जल्दी से इस गेट के अंदर जाते हैं, फिर हम लोग उस गन को निकाल लेते हैं।
की
सो गाइस देख सकते हो मैं अंदर आ गया और यहाँ पे मेरे को धक्का दे दिए।
गद्दारी कर बे।
सो गाइस ये तो मेरे साथ धोखा हो गया भाई, मुझे लगता है कि मैंने बाबा की बात पूरी नहीं सुनी थी। सो गाइस चलो फिर से चलते हैं उन बाबा के पास और पूछते हैं कि कैसे हम लोग इस गेट के अंदर जा सकते हैं।
बाबा जी आपने ये तो बताया नहीं कि मैं कैसे उस गेट के अंदर घुस सकता हूँ। पूरी बात तो सुन लिया कर सुअर आदमी, मैं बोल ही रहा था उतने में तू निकल लिया। अच्छा चल सुन, देख तेरे को उस गेट की चाबी मिलेगी
इस गेम के सबसे बड़े मेगा रैम पे, उस पे जाके उस चाबी को निकाल, तब वो गेट खुलेगा।
ओके गाइस, तो यहाँ पे मैंने पूरी बात नहीं सुनी, इसका नतीजा मेरा सर फुड़वाना हो गया। सो गाइस चलो जल्दी से चलते हैं, देखते हैं कि कहाँ पे वो चाबी है, फिर उसके बाद उस चाबी को लेके हम लोग चलते हैं सीधे इस एयरपोर्ट वाली बिल्डिंग पे, फिर उस गेट को खोल के उस गन को निकाल लेते हैं।
सो गाइस मैंने उस बड़े वाले मेगा रैम पे जाने के लिए एक स्ट्रेटजी बनाई है, चलो ट्राई करके देखते हैं। भाई मैं गिरूँ ना, वरना बहुत ज़्यादा हड्डियाँ मेरी टूट जाएंगी। सो गाइस देख सकते हो यहाँ पे मैं इससे जंप मारूंगा सीधे नेक्स्ट वाले पे, फिर उसके बाद बिल्डिंग पे हम लोग चढ़ेंगे। सो गाइस यहाँ पे मैंने जंप मार दी और फाइनली यहाँ पे पहली जंप तो हमारी सक्सेसफुल हो गई है। अब चलो हम लोग फिर से आगे की तरफ जंप मारते हैं, क्योंकि भाई बहुत ही बड़ा ये मेगा रैम्प है, यहाँ से अगर हम लोग गिरे तो भाई हमारी मौत पहले ही हो जाएगी।
आगे
सो गाइस देख सकते हो यहाँ पे हम लोग एकदम ध्यान से मतलब चला रहे हैं, क्योंकि यार अगर मैं थोड़ा सा भी गिरा तो मेरे को बहुत ज़्यादा चोट आने वाली है।
अगर
सो गाइस देख सकते हो यहाँ पे इस वाले मेगा रैम्प पे भी मैं आ गया। अब यहाँ पे हम लोग फिर से और जा रहे हैं आगे, देख सकते हो कि यहाँ पे कितना ज़्यादा रिस्क है भाई, सिटी को बचाने के लिए मुझे क्या क्या करना पड़ रहा है। यहाँ पे सबसे बड़ी जंप मैंने मार दी है भाई, पहुंच जाऊँ और यहाँ पे मैं गिरने वाला हूँ भाई, मैं गिर जाऊंगा यार, बच गया बच गया बच गया भाई साहब, बहुत ही ज़्यादा ऊंचे मैं आ गया हूँ।
सब
अब यहाँ पे मेरे को कंटेनर दिख रहा है जहाँ पे वो चाबी है। सो गाइस यहाँ से मैं चढ़ूँ कैसे, चलो इसके ऊपर जंप मारते हैं, शायद मैं चढ़ जाऊँ यहाँ पे इस वाले पे। तो चलो मैं आ गया। अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हम लोग थोड़ा सा पास पहुंच गए उस चाबी के।
हम
अब मेरे को यहाँ पे कंटेनर को बुलाना पड़ेगा। यहाँ पे जेटपैक नहीं आता भाई, बहुत ही बड़ा गंदा चीज़ हो गया, मेरे को इतनी मेहनत ना करनी पड़ती। सो गाइस देख सकते हो यहाँ पे मैंने कंटेनर को बुला लिया। अब चलो इसके ऊपर जंप मारते हैं, फिर देख सकते हो यहाँ पे मैं इसके ऊपर भी आ गया, थोड़ा सा पास में और आ गया हूँ चाबी के। मेरे को फिर से कंटेनर को बुलाना पड़ेगा। सो गाइस देख सकते हो यहाँ पे मैंने एक और कंटेनर को बुला लिया। अब चलो इसके ऊपर भी चढ़ जाते हैं। देख सकते हो धीरे धीरे मैं चढ़ रहा हूँ, क्योंकि भाई गिरूंगा तो बहुत ज़्यादा मेरे को चोट लगेगी। सो गाइस देख सकते हो यहाँ पे मैं इस वाले पे भी आ गया हूँ। अब एक और कंटेनर को मेरे को बुलाना पड़ेगा। देख सकते हो एक और कंटेनर को मैंने बुला लिया है। चलो जंप मार के इसके ऊपर भी चढ़ जाते हैं। सो गाइस देख सकते हो मैंने दूर से जंप मारी और फाइनली मैं चढ़ गया हूँ इसके ऊपर।
ऊपर। अब यहाँ पे मेरे हिसाब से मैं चढ़ जाऊंगा इस लाल वाले पे। सो गाइस चलो जंप मार के देखते हैं। भाई यहाँ पे अभी मैं नहीं चढ़ पा रहा यार, मेरे को एक और कंटेनर बुलाना पड़ेगा। सो गाइस यहाँ पे देख सकते हो मैंने एक और कंटेनर को बुला लिया। अब हम लोग इसके ऊपर चढ़ जाते हैं और उसके बाद हम लोग लाल वाले पे चढ़ जाते हैं।
चढ़
सो गाइस देख सकते हो यहाँ पे हम लोग लाल वाले पे भी चढ़ गए और हमें चाबी भी मिल गई। भाई साहब मजा ही आ गया। अब तो मुझे बस उस वाली गन को निकालना है, फिर उसके बाद शॉर्ट कर देना है, फिर उसके बाद हमारा एरिन जाग जाएगा। सो गाइस चलो यहाँ से उतर जाते हैं। देख सकते हो बहुत ही मुझे यार ध्यान से उतरना पड़ेगा क्योंकि भाई बहुत ही कम मेरी एचपी बची हुई है। फिर से मैं गिरा यार, बहुत ही ज़्यादा मुझे चोट लग गई है, लेकिन भाई फाइनली मैं यहाँ पे नीचे आ गया हूँ। अब चलो जल्दी से हम लोग गन को निकाल लेते हैं, फिर उसके बाद हम लोग चला देते हैं और देखते हैं कि क्या हमारा एरिन बचा पाएगा सिटी को।
उस
सो गाइस देख सकते हो यहाँ पे मैं नीचे आ रहा हूँ अपने स्टाइल में। भाई तुम्हारा भाई हैवी ड्राइवर है, देख सकते हो आसमान में बाइक को उड़ा रहा है, भाई बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है। सो गाइस यहाँ पे मैं आ गया हूँ एयरपोर्ट पे। अब चलो जल्दी से हम लोग गन को निकाल लेते हैं क्योंकि भाई टाइम बहुत कम बचा है।
उस
यहाँ पे अगर वो खाने लगेगा लोगों को तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। सो गाइस यहाँ पे मैंने सीधे बाइक चढ़ा दी है। अब चलो जल्दी से नॉर्मल पैदल चल जाते हैं उस सीढ़ी पे। सो गाइस देख सकते हो यहाँ पे मैं चढ़ रहा हूँ सीढ़ी के ऊपर। अब हम लोग यहाँ गन को निकालने वाले हैं और फाइनली अपनी सिटी को फिर से बचाने वाले हैं।
पे
बस हमारा एरिन हार मत जाए। सो गाइस देख सकते हो यहाँ पे मेरे को गन मिल चुकी है भाई। अब तो यार बस मेरे को इसको फायर कर देना है, फिर हमारा काम हो जाएगा।
इसको
सो गाइस चलो जल्दी से जुरासिक पार्क चलते हैं। आप लोग देख सकते हो मैं फुल स्पीड में आ गया हूँ भाई, जहाँ पे हमारा एरिन सो रहा है। सो गाइस चलो जल्दी से जाके फायर कर देते हैं, फिर उसके बाद हमारा एरिन जाग जाएगा, फिर उसके बाद उस टाइटन को मज़ा चखाएगा।
हमारा
फाइनली हमारा एरिन जाग चुका है भाई, जो कि देख लो कितना ज़्यादा डेंजर है भाई। आप लोग देख सकते हो इसके बाल कितने ज़्यादा बड़े हैं भाई, इतना बड़ा है ये, इसके सामने तो डायनासोर बच्चे लग रहे हैं। आप लोग देख सकते हो भाई ब्रांचोसॉर भी इसके सामने मतलब बच्चा लग रहा है यार। ये तो अकेले मुझे लगता है कि अटैक को मार देगा। सो गाइस देख सकते हो यहाँ पे मैंने एरिन टाइटन को जगा दिया। अब मेरे हिसाब से ये फाइट कर लेगा उस वाले टाइटन से। सो गाइस चलो जल्दी से घर चलते हैं, फिर उसके बाद देखते हैं कि कौन जीतता है इन दोनों की फाइट में।
फाइनली
फाइनली गाइस इन दोनों की फाइट यहाँ पे शुरू हो चुकी है और हमारा एरिन मार खा रहा, फिर यहाँ पे चक्री चलाने लगा। आप लोग देख सकते हो भाई हिचाची जो होता था टेकन थ्री में, वैसे ही यहाँ पे ये चक्री चला रहा है भाई, कितना ज्यादा मार रहा है ये यार, ये बहुत ही उड़ रहा था टाइटन का बच्चा। अब तो भाई इसको मार पड़ रही है एरिन से। आप लोग देख सकते हो हमारा एरिन कितना ज्यादा मार रहा है इस वाले टाइटन को और ये कुछ नहीं कर पा रहा।
सो गाइस
गाइस मुझे लगता है कि हमारा एरिन जीत जाएगा। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो भाई ये क्या करने जा रहा भाई, इसने तो रनअप ले लिया यार। देख सकते हो ये तो सुपरमैन पंच मार रहा है भाई, ये तो रोमन रेंस बन गया। आप लोग देख सकते हो कितना बड़ा सुपरमैन पंच मारा और इसने मतलब एक ही पंच में इस वाले टाइटन को ढेर कर दिया भाई। आप लोग देख सकते हो कितना ज्यादा खतरनाक हमारा एरिन है यार।
आप
ये तो इसने सिटी को बचा लिया भाई साहब। मैंने लगता है कि फिर से एक बार सिटी को बचा लिया और देख सकते हो हमारे एरिन ने इस बड़े वाले टाइटन को खत्म कर दिया और हमारी सिटी फिर से सेफ है।
सो गाइस।
गाइस हर पिक्चर में विलन तब तक हीरो रहता है जब तक असली हीरो की एंट्री नहीं होती। सो गाइस देख सकते हो यहाँ पे ये वाला फेक हीरो चल रहा था, लेकिन भाई हमारा रियल एरिन हीरो आ गया और इसको ढेर कर दिया। सो गाइस हम लोग फिर से जीत चुके हैं और यहाँ पे मैंने फिर से अपनी सिटी को बचा लिया है।